हाजिर हूँ मैं फिर से एक और बहुत ही दिल्चस्प और बहुत ही टेस्टी सी चिकन की रेसिपी रमजान के लिए लेकर तो मैं हूँ शगुफता और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल माई किचन माई जिश तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं रेसिपी और इसके लिए मैंने लिया है करीब देड़ किलो गोश्ट कटा हुआ चिकन का कटा हुआ गोश्ट इसे धो कर साफ कर लिया है इसे मैरिनेप करूंगी बस बहुत थोड़े से सिंपल मसालों से नमक स्वादा नुसार लैसो नत्रक का पेस्ट दो टेबल स्पून और नीबु का रस मैंने इसके इंदर डाल दिया है और इन तीनों मसालों को अच्छी तरीके से इस चिकन के ऊपर लगा देंगे और इसे पनाय मिनट के लिए मैरिनेट होने रख देंगे तो नीबु भी निचूड गई है आप देख सकते हैं वीडियो में अब इसे अच्छी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और एक साइड रख देंगे और तब तक इसके दूसरे एक ग्रेवी के मसाले की तयारी कर लेते हैं जब तक ये मैरिनेट होता है 10-15 मिनट के लिए मसाला अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है इसे साइड में रखेंगे और ये इसका मसाल अगया हरा मसाला बना कर तयार करना है हरी मिर्ची, हरा धनिया, बादाम और काजू इतनी चीजों का पेस्ट बनाना है इसके लिए अद्रक लहसुन का पेस्ट हम पहले से लगा चुके हैं तीखा आपको जितना पसंद है उतना लगाएं और ये देखिए उतना हरा मिर्चे डाले तो देखिए हमने 10-15 हरी मिर्चे डाले है और एक बंच हरे धनिय का एड़ किया है 15-20 काजू और 15-20 बादा इन सारी चीजों को बना कर पेस्ट बना लिया है यह है प्याज तीन प्याज है चोटे साइस के उन तीन प्याजों को मोटा मोटा काटा हुआ है एक मिक्सिंग बोल में मसाले निकाल लिये हैं हरे वाले पिसे हुए और यह प्याज इसकी भी पेस्ट बना लेंगे तो ये देखिए प्याज की पेस्ट आ गई इसे भी इसके अंदर डाल देंगे तो सारे मसाले पेस्ट फॉर्म में चाहिए दही आ गई, डेड़ कप दही इसे भी फेट दिया है, एक दम अच्छे से पेस्ट हो गई है उसे भी डाल दिया, कसूरी मेथी डाल देंगे करीब एक टेवल स्पॉन के जितनी कसूरी मेथी इसके अंदर आइट कर देंगे और सारे मसालों को ऐसे मिक्स कर देंगे नमक हमने चिकन में पहले से डाला हुआ है इसमें भी थोड़ा सा नमक जरूर एड़ करेंगे ताकि मसालों में बराबर से टेस्ट आ जाए तो ये सारे मसाले मिक्स होकर तयार हो गए है अब इसके अंदर हम डाल देंगे इस चिकन को जो पहले से मैरिनेट की भी रखी है नमक नीबू और लेसुनद रखे पेस्ट के साथ में सारे चिकन के पीसे को इसके अंदर डाल दिया और अब इसे भी मिलाएंगे अच्छी तरीके से उपर नीचे करके अच्छी तरीके से मिलाएंगे ताकि वो हरा मसालों उसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए अब एक पैन को गरम कर लिया है इसमें डाला है हमने 2 टेबल स्पून असली घी घी के मेल्ट होने का वेट करेंगे घी मेल्ट होते बरापर हम इसके अंदर चिकन के पीसिस को 1 बाय वन रखते हैंगे इसके अंदर और इस चिकन को हम पकाएंगे तब तक जब तक इसके उपर लाल और ब्राउन स्पॉट्स आ जाएं सारे पीसे के उपर इन्हें अलट पलट करते हुए पकाना है थोड़ा बीच बीच में ढख दे तो उससे सॉफ्ट हो जाएगी चिकन इस पर जब तक ब्राउन स्पॉट्स आएंगे तब तक वो अच्छी तरीके से पक जाएगी तो वो एक साइट पकने के लिए रख दी है दूसरा पैन लेंगे दूसरे पैन में इसकी ग्रेवी की तियारी करेंगे तो यह जो मसाला मैरिनेशन के चिकन में से बच गया है वो मस आखेे दूसरे पैन में चिकन तो चिकन के उपर देखे रेड रेड और ब्राउन ब्राउन स्पोट्स आना शुरू हो गया है अच्छी तरीके से इस पर जो मसाला लगा हुआ था वो अच्छी तरीके से भून चुका है और चिकन भी गल के त्यार हो चुकी है मतलब यह चि और ये दूसरे पैन में ये भून रहा है मसाला मसाला भी भून के तयार हो चुका है और उसमें से सेपरिट दिखाई देने लगा है और कंसिस्टेंसी भी थोड़ी ठीक सी कंसिस्टेंसी आप चाहें तो कंसिस्टेंसी और लिक्वीड कर सकते हैं इसके अंदर अब इस भूनी वाली डिश बहुत अच्छी लगती है तो ये डिश रात के खाने के लिए और सहरी के लिए तयार हो चुकी है ये देखिए हमारी डिश तयार है अब हम इसे डिश आउट कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे अपनी मंचा ही गार्निशिंग के साथ में हमने अपना सर्विं बूल ले लिया और इसके अंदर इसे निकाल दिया है, पीसेस पीसेस निकाल दिया है, देखने में ही बहुत टेम्टिंग लग रहा है, नान के साथ में और चपाती के साथ में खाने में इसे बहुत मज़ा आने वाला है, और इसे खा के आप दूसरे दिन का रोजा पूरे जो कीजिएगा शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा जरूर और अगर आप चैनल पे पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब किये बगएर कहीं मत जाएएगा टेक वेरी गुट केर आफ यॉर्सल्फ और फैमिली बबाए